Halo dosto नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज हम लेके हैं आपके बीच Fungal infection of nail, यानी नाखून का सड़ना, नाखून का टूटना, नाखून का मोटा हो जाना, नाखून के ऊपर जो होती है बार बार निकलती है और क्षय होने लगती है। चलिए ये हम जानते हैं नाखून का सड़ना या नाखून में फंगल इन्फेक्शन क्यों होती है, इसी के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, क्या इसकी बेस्ट दवाई हो सकती है। तो हम बात करते हैं Fungal infection of nail होने का कारण क्या सब हो सकता है। तो बहुत सारा कारण है। पहला, आपके शरीर में कुछ ऐसी तो कमी होगी जिस वजह से आपको फंगल इन्फेक्शन है, तो वो क्या है कमी? आपके शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो रही है उस वजह से हो सकती है। आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो रही है उस वजह से हो सकती है। आप जो खाना ले रहे हैं उसमें प्रोटीन की मात्रा कम है, कैल्शियम की मात्रा कम है, रिच डाइट नहीं है, उस वजह से आपको ठीक से नरिशमेंट नहीं होता, ठीक से सर्कुलेशन नहीं होती है, तो वो आपको क्या होती है, धीरे धीरे नाखून वहाँ का सड़ने लगती है, गलने लगती है। और अगला कारण हो सकती है आप अपने नाखून के ठीक से सफाई नहीं कर रहे हैं। आपको कोई भी तरह के जैसे फंगल इन्फेक्शन होने का कारण क्या होता है, गंदगी। आपके नाखून में गंदगी जमी रहती है, आप कीचड़ वाले काम करते हैं, गोबर में जो मवेशी पालते हैं उनको ये ज़्यादा देखने को मिलता है, जानवरों की गंदगी इसमें फंसी रह जाती है, उस वजह से फंगस का ग्रोथ करता है, धीरे धीरे आपकी नाखून सड़ने लगती है, क्षय होने लगती है। तीसरा कह सकते हैं आपको इन्वायरमेंटल फ्रैक्चर, मतलब आपके जो आसपास के वातावरण है वो सही शुद्ध नहीं है, उस वजह से क्या होती है, फंगल ग्रो होने की चांसेज रहती है। अब हम बात करेंगे इसको मेंटेनेंस क्या करेंगे, तो मेंटेनेंस चलिए जानते हैं। इसको आप अच्छे से यदि कीचड़ वाले काम कर रहे हैं तो आप ग्लव्स लगा के यूज करें। ज़्यादा हाई डिटर्जेंट मतलब केमिकल बेस्ड जो भी सर्फ है, साबुन है, उससे बचें, ग्लव्स का इस्तेमाल करें। आप नाखून को सही रख रखाव करें, खाने पीने में रिच डाइट, प्रोटीन की डाइट, कैल्शियम जिसमें ज़्यादा मात्रा में है वो सब ज़्यादा बैलेंस लें, विटामिन बी ट्वेल्व जिसमें ज़्यादा मात्रा में वो खाना लें। ये लेने से आपको फंगल इन्फेक्शन जो हो रही है वो रोकेगी और जो आगे ग्रोथ होना चाहिए वो धीरे धीरे घट जाएगी। अब हम बात करेंगे आखिर पेशेंट आएगा तो क्या दिखाएगा आपको लक्षण। पेशेंट आके बताएगा मुझे नाखून जब भी निकलती है तो हमेशा सड़ा सड़ा रहता है, नाखून फटते रहता है, बीच बीच से फट जाता है, बार बार नाखून टूटता रहता है और नाखून जो होती है धीरे धीरे मोटी पड़ जाती है, प्रॉपर रूप से ग्रोथ नहीं करती है। उस वजह से क्या होती है, आपको बहुत ज़्यादा दर्द होती है, खाने पीने में परेशानी ज़्यादा होती है, उससे कभी कभी पानी निकलते रहती है, दर्द होती है, पस के जैसे बनने लगती है। ये कुछ लक्षण देखने को मिलेगा जब फंगल इन्फेक्शन नाखून का होगा। तो अब हम बात करेंगे ऐसी क्या दवा लें, ऐसी क्या बेस्ट दवा लें जो कि आपकी फंगल इन्फेक्शन को रोकेगा और जो फंगल इन्फेक्शन हो गया उसके ग्रोथ को कमाएगा। तो अब हम बात करेंगे इसी तरह की नई जानकारी देखने के लिए यदि आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि इसी तरह का नई नई जानकारी हम आपके लिए लेकर आते हैं, हर तरह की जानकारी आपको मिल सके। अब हम बात करेंगे, चलिए आगे, ऐसी बेस्ट दवाई कौन सी है जो कि आपकी फंगल इन्फेक्शन को रोकेगी। इसके लिए एक बेस्ट दवाई आपके होम्योपैथ में है जिसका नाम है Acid Nitric. Acid Nitric कहिए या फिर नाइट्रिक एसिड कहिए, ये 200 पावर में लीजिएगा। आपको सुबह शाम दो बूंद सुबह दो बूंद शाम लेना है। जब पेशेंट का ग्रोथ बार बार ब्रिटल टाइप का होगा, है ना, क्षय होने की समस्या आ रहेगी, उसको रोकेगा। और जब पेशेंट का एक कंडीशन आती है कि नाखून सड़ती है और नाखून धीरे धीरे मोटा होते जा रहा है, वहाँ पस बन जा रहा है, साइड से फूलने लगता है, इस कंडीशन में एक बेस्ट दवाई हम लोग चलाते हैं Antim Crude. Antim Crude का 30 पावर दो दो बूंद करके 3 बार, जब कंडीशन आएगा नाखून टूटने लगे, नाखून मोटा हो जाए, नाखून में दर्द हो और पस बनने लगे, इस कंडीशन के लिए ब्रिटल नेल के लिए खास करके आपको ये Antim Crude का 30 पावर और Acid Nitric का 200 पावर ये लेने से आप किसी भी तरह का नाखून का फंगल इन्फेक्शन बिल्कुल ठीक हो सकता है। इसी तरह की नई जानकारी देखने के लिए मेरे से बने रहें। धन्यवाद।